आज मैं एक छोड़ा सा कहानी सुनानी जाए रहा हूँ, कहानी ऐसा है एक गाउ में राजुनाम का एक लटका रहता था, उसका सपना था कि वो एक अच्छे और प्रसिद धाबक बने, एक दिन उसके गाउ में स्री गोबिन जी आये, जो प्रसिद धाबक हैं, एक कोई प्रोग्राम में आये थे उनके गाउं पे, उसी टाइम राजुने जाके गोबिन जी से मिला, और गोबिन जी को पुछा, सर आप इतना तीज कैसे हैं, गोबिन जी ने मुस्क्रायते हुए बोला, मैं जब जब गीरा, मैं खुद को उठाया, और मेहनत से, खुद को और तेजी से धकेला, राजु ने गोबिन जी के ये बात को गांट मांद ली, और वो खुद महनत करने लगा, कुछ साल बाद राजु ने राष्ट्य दोड़ पे हिस्सा लेने लगा, एक अंतराष्ट्य दोड़ पे राजु ने गिर पड़ा, उसी टाइम स्री गोबिन जी का कहे हुए एक-एक सब्द मन में आया, वो याद किया, और खुद को उठाया, जितना तेजी से वो दोड़ रहा था, उस और तेजी से, वो खुद को भगाया, और फिनिश लाइन वो पार के अकर के जित हासिल की, राजु ने और हम सब ने इस कहाने पर ये सिखा कि असलिजित कभी हार ना मनने में होती है, धन्यवाद, नमस्कार.